इंडिन कुषिन की खासियत है कि इसमें बहुत सारे अलग-अलग मसालों के सही इस्तिमाल से मन चाहा स्वाद पाया जा सकता है मसाले ना सिर्फ स्वाद को बढ़ाने का काम करते हैं बलकि ये हेल्थ के लिए भी बहुत तरीके से बेनिफीशल है अलग-अलग मसालों के अलग-अलग टेस्ट और हेल्थ बेनिफिट्स होते हैं जैसे हल्दी, धनिया, लाल मिर्ज, जीरा, सौफ, अजवाईन, इत्यादी तो आज इस वीडियो में हम कुछ मसाले और उनसे जुड़ी हेल्थ बेनिफिट के बारे में बात करेंगे और जानेंगे कि मसाले हमारे लिए किस प्रकार से इंपोर्टन्ट है और क्यों तो चलिए शिरू करते हैं अपने वीडियो को हल्दी, हल्दी का सेवन रोजाना हम किसी ना किसी रूप में करते हैं जिसे दाल में, सबजियों में और भी बहुत से डिशेज में हल्दी हमें बहुत प्रकार से हेल्थ बेनिफिट पहुचाती है हल्दी हमारे इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉंग बनाती है हल्दी वाला दूद रोज पीने से अपनी इम्मून सिस्टम को और भी हल्दी बनाया जा सकता है हल्दी में क्यूर कुमिन होता है जो बॉडी में बाइल फॉर्मेशन को एक्टिव करता है और डाइजेशन को इंप्रूव करता है इसके अलावा हल्दी, स्वेलिंग और गेस्टिक की प्रॉब्लम को कम करने में हल्प करता है हल्दी में वाइटूमिन ए और मिनरल भी होते हैं हल्दी वेट लॉस में हल्प करता है और मेटापॉलिजम को इंप्रूव करता है जिससे फैट बर्न होने में हल्प मिलती है वाली प्रॉब्लम और बॉडी से टॉक्सिंस को भी रिमूव करता है इसलिए हल्दी का सेवन हमारे लिए हल्दी है धन्या वैसे तो धन्या के बहुत साहे औशदी गुण हैं उसके अलावा टेस्ट खाने की सजावट चटनी और मसालों की रूप में भी इसका इस्तमाल होता हैं साथ ही कई विमारियों को दूर करने में हेल्फ फुल है धन्या की लीज़्स और उसकी सीट्स दोने ही खाने की टेस्ट को बढ़ा देते हैं धन्या गैस से चुटकारा दिलाने और डाइटिशन को इंप्रूव करने में हेल्प करता है इट हेल्प क्योर होता है इस परकार धनिया हमारे हेल्थ के लिए बेनिफीशल है इफ यह वांट तो लूज वेट तो कॉरियंडर सीट्स को बॉयल करके उस पानी को ठंडा करके आप रोज यूज कर सकते हैं इससे फैट लॉस होने में हेल्प मिलेगी धनिये से मेटापॉलिजम बढ़ता है औ कि इसका यूज हेल्थ के लिए भी बहुत बेनिफीशल है लाल मिर्च शरीर में ब्लड फ्लो को इंक्रीज करता है आयुर्वेद में लाल मिर्च का उपयोग पेट से समंदित समस्याओं को दूर करने गैस्टेक हैडएक पूर डाइजेशन और कफ जैसी प्रॉब्लम का उ लाल मिर्च का उपयोग एक सीमित मात्रा में करना चाहिए क्योंकि लाल मिर्च के फायदों के साथ उसके जादा उपयोग से नुकसान भी हो सकते हैं जैसे गले में जलन चाले हो जाना इसके अधिक सेवन से पेट में भी जलन हो सकती है तो लाल मिर्च का उपयोग हमेसा सी मीत मात्रा में ही करें जीरा वैसे कम ही लोग जीरा खाने के फाइदी के बारे में जानते हैं जीरे का नियमित अस्तमाल प्यूरिफिकेशन प्रोसेस को एक्टिवेट करता है जिससे बाड़ी के अंदर के टॉक्सिन्स वाश आउट हो जाते हैं जीरे में वाइटमीन ई पाया जाता है जो स्किन को हेल्दी रखने में बहुत हेल्फुल होता है इसमें एंटी फंगल गुण होते हैं जिसके कारण स्किन इंफेक्शन से बची रहती है जीरे में आईरन भरपूर मात्रा में पाया जाता है जिससे एनीमिया जैसी परिशानी से बचा जा सकता है जीरा डायबटीज में भी लाबदायक है जो बलड में शुगर को कंट्रोल करने में हेल्प करता है और जीरा अस्थमा के मरीजों के लिए भी फायदे मंद है इसमें ठाइमोकी नौन नामक एक तत्व होता है जो अस्थमा को रोकने में कारगर साबित होता है अजवाइन भारती मसालों में से एक खास मसाला है जिसका उपयोग केबल टेस्ट को इनहेंस करने के लिए नहीं बलकि हेल्थ को इंप्रूव करने जैसे गुणों के लिए भी जाना जाता है अजवाइन के बीज थोड़े जैतून के जैसे ब्राउन या ग्रीन कलर के होते हैं अजवाइन पेट के बिमारियों को रोकने में बहुत इंपोर्टन रोल प्ले करता है अजवाइन का यूज स्टमक एक, गैस्टिक, वॉमिटिंग, खट्टी ढकार और एसिडिटी में आराम दिलाने में हेल्प करता है अजवाइन काला नमक और सौट की चूण को खाना खाने के बाद खाने से खट्टी ढकार और एसिडिटी जैसी प्राब्लम को दूर किया जा सकता है अजवाइन मेटाबॉलिजम बूस्ट करता है जो वेट लॉस में काफी यूसफुल है अजवा और है अजवाइन स्टमस्टा में आकर स्टी यूजरा ईसं लास खाने माइटलय के छींग गड्म। छोप्वाइन पताने में आखा जा उंशाएं भ्याइन और एस साटाबे काल